हेलो एवरीवन, आप सभी का हार्दिक स्वागत है IBPS PO practice session में। <clears throat> जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हमारा जो एग्ज़ाम है अक्टूबर में होने वाला है, तो उसी के रिगार्डिंग ये प्रैक्टिस सेशन मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। ये प्रैक्टिस सेशन थोड़ा इंपॉर्टेंट है गाइज। क्यों इंपॉर्टेंट है, इसकी इंपॉर्टेंस समझनी इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एक तो सबसे बड़ी बात है कि different different kind of questions मैं डिस्कस करने वाला हूँ। दूसरी चीज़, जब जब एग्ज़ाम से थोड़ा टाइम पहले आ जाएगा उस टाइम पे हम लोग डिस्कशन करेंगे एग्ज़ाम की तरफ थर्टी फाइव थर्टी फाइव क्वेश्चंस के सेट्स, ठीक है। और मैं पूरे एग्ज़ाम रिलेवेंट सेट्स बनाने की कोशिश करूँगा कि आप लोगों को प्रॉपर प्रैक्टिस मिल जाए, और उससे पहले मैं कॉन्सेप्ट्स का डिस्कशन आप लोगों के साथ कर लूँगा इतना कि आपके शायद ही कोई कॉन्सेप्ट ऐसा होगा जो रह जाएगा, ठीक है। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये सेशंस बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं क्योंकि एग्जाम्स में जो लेवल रहता है क्वेश्चंस का वो इसी तरीके का लेवल आपका रहता है गाइस, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। First question says a man invested a sum at a certain rate of interest on simple interest and he got 60% more amount after 8 years. If he invests rupees 9600 at the same rate of interest on SI, then find the total interest he would get after 4 years. देखो, सिंपल इंटरेस्ट जो होती है वो हर साल एक जैसी बनी रहती है, तो जो पहली लाइन है उससे हमें ये पता चलता है कि आठ साल में सिक्सटी परसेंट मिली इंटरेस्ट, तो एक साल में हमको इंटरेस्ट कितनी मिल जाएगी, seven point five percent. Sixty percent को एट से डिवाइड कर दो तो seven point five percent into four year, यानी कि थर्टी परसेंट मुझे चाहिए नाइन्टी सिक्स हंड्रेड का। नाइन्टी सिक्स हंड्रेड का थर्टी परसेंट आपको टू एट एट जीरो मिल जाएगा, यही आपका आंसर है। तो ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए ज़्यादा आपको दिमाग नहीं लगाना है, लेकिन जल्दी करना इंपॉर्टेंट होता है ऐसे क्वेश्चंस को। तो मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहली बात कि अगर मुझे इंटरेस्ट सिक्सटी परसेंट मिल रही है और ये सिक्सटी परसेंट इंटरेस्ट मुझे एट ईयर्स में मिल रही है, तो वन ईयर में जो मुझे इंटरेस्ट मिलेगी वो इंटरेस्ट मुझे मिलेगी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। तो वन ईयर की जो मेरी इंटरेस्ट आएगी वो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट आएगी, और फिर मुझे चार साल की इंटरेस्ट चाहिए नाइन्टी सिक्स हंड्रेड पे, तो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट को फोर से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि थर्टी परसेंट मिल जाएगा आपको। तो नाइन्टी सिक्स हंड्रेड का थर्टी परसेंट कैलकुलेट कर लो, और नाइन्टी सिक्स हंड्रेड का थर्टी परसेंट कैलकुलेट करोगे तो आपको मिलेगा two eight eight zero, that's it. तो ऑप्शन नंबर फोर जो है हमारा, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा गाइस, ठीक है, दिस ऑप्शन इज करेक्ट. तो उम्मीद कर रहा हूँ ये बात समझ में आ गई होगी, बहुत ही बेसिक सी बात है, बहुत छोटी सी बात है, ठीक है। बढ़ते हैं चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या कहता है, is forty percent more efficient than B and both together can complete a piece of work in nine days. If A work for first five days only, ठीक है, and remaining work completed by B, उसके बाद में जो रिमेनिंग वर्क है वो बी ने कंप्लीट किया, then find in how many days the work will be completed. तो एक तो पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो टोटल वर्क हम कैलकुलेट करते हैं टाइम एंड वर्क में, अगर हम टोटल वर्क कैलकुलेट करते हैं तो जो हमारा टोटल वर्क होता है वो होता है efficiency into time, efficiency into time होता है, ठीक है। दूसरी बात, अगर A is forty percent more efficient than B, तो फोर्टी परसेंट जो हमारा होता है, forty percent is two by five, यानी कि ए और बी की जो एफिशिएंसीज के रेशो आएंगे वो रेशो मेरे को फाइव बाई सेवन यानी कि सेवन बाई फाइव इस तरीके से मिल जाएगा। एफिशिएंसी क्या बताती है गाइस? एफिशिएंसी बताती है work done in a unit period of time, यानी कि एक इकाई समय में किया गया काम। यानी कि ए अगर सात यूनिट वर्क करता है एक दिन में तो बी करता होगा पाँच यूनिट वर्क एक दिन में, दैट्स इट। उसके बाद मैं टोटल वर्क कैलकुलेट कर लेता हूँ। If A and B work together for nine days, तो ए और बी की जो कंबाइंड एफिशिएंसी मुझे यहाँ पे मिलेगी ट्वेल्व है, ट्वेल्व यूनिट्स करेंगे दोनों मिलके और नौ दिन अगर वर्क करेंगे तो टोटल वर्क जो हमारा आएगा वन हंड्रेड एंड एट यूनिट्स आ जाएगा। अब ये one hundred and eight units work complete कराना है, ए और बी पे मिलकर कराना है, लेकिन किस तरीके से कराना है कि ए पहले पाँच दिन काम करेगा और बी अगले रिमेनिंग जो वर्क को कंप्लीट करेगा। तो पाँच दिन में ए कितना काम कर लेगा, तो ए की एफिशिएंसी है सेवन यूनिट, यानी कि ए का जो वर्क होगा, एज वर्क, ए का वर्क हो जाएगा seven unit, seven unit per day के हिसाब से पाँच दिन काम करेगा, यानी कि thirty five units, thirty five unit work कर लेगा ए। अगर ए थर्टी फाइव यूनिट वर्क कर लेगा तो आप मुझे बताओ ज़रा सोच के कि ए इसमें से थर्टी फाइव अगर मैं माइनस कर दूं तो मेरे पास सेवेंटी थ्री यूनिट्स रह जाएगा। तो सेवेंटी थ्री यूनिट्स कौन करेगा, बी करेगा। तो सेवेंटी थ्री को बी की एफिशिएंसी से डिवाइड कर देते हैं, यानी कि फोर्टीन पॉइंट सिक्स डेज। तो ए ने पहले पाँच दिन काम किया और फिर बी ने आके फोर्टीन पॉइंट सिक्स डेज वर्क किया, यानी कि नाइनटीन पॉइंट सिक्स डेज में ये हमारा वर्क कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि जो हमारा ऑप्शन नंबर फोर है, that option is correct, this option is correct, option number four is correct. So guys, I hope that this concept is clear to you. You can easily solve such questions, और ऐसे क्वेश्चंस आते ही रहते हैं, ठीक है। चलो अगले अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं हम लोग। क्या कह रहा है, a man deposits a man deposits ten percent of his salary in P F, he saves thirty percent of the remaining and the ratio of his expense on medicine and groceries is three is to four of the remaining salary after saving. Okay, if his expense on the medicine was rupees twenty seven hundred, find his monthly salary. तो अगर तुम मंथली सैलरी सौ रुपये लेकर भी चल लेते हो, अगर सौ रुपये लेकर भी मंथली सैलरी मैं चल लेता हूँ तो मेरा काम हो जाएगा, मुझे ज़्यादा कुछ इसमें करना नहीं है। मान लो सौ रुपये लेके मैं चलता हूँ, मेरी सैलरी है टोटल, मान लो हमारी जो सैलरी है That salary is hundred rupees, ठीक है। टेन परसेंट इसका निकाल दिया मैंने पीएफ में, तो मेरे पास अभी बचेगा नाइन्टी परसेंट, ठीक है। इस तरीके से मैं ले लेता हूँ। Thirty percent of the remaining, यानी कि नाइन्टी का थर्टी परसेंट यानी कि ट्वेंटी सेवन होता है वैसे तो। नाइन्टी का अगर थर्टी परसेंट कैलकुलेट करोगे तो ट्वेंटी सेवन आएगा, तो ट्वेंटी सेवन परसेंट और निकाल दो इसमें से। अब नाइन्टी में से ट्वेंटी सेवन परसेंट अगर निकलेगा तो बचेगा यहाँ पे सिक्सटी थ्री परसेंट। नाइन्टी परसेंट में से ये भी निकाल दो, सेविंग्स जो है इसकी ट्वेंटी सेवन परसेंट, तो हमारे पास कितना रह जाएगा, सिक्सटी थ्री परसेंट। अब जो सिक्सटी थ्री परसेंट तुम्हारे पास रह गया, इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दो थ्री और फोर के रेशो में। ये तुम्हारा मेडिसिन पे खर्चा होगा और ये तुम्हारा ग्रॉसरीज के ऊपर खर्चा होगा। If he expense on medicine was twenty seven hundred, तो सेवन की वैल्यू जो आ रही है इस टोटल एक्सपेंस की, सेवन की वैल्यू सिक्सटी थ्री परसेंट आ रही है, यानी कि वन की वैल्यू यहाँ पे नाइन परसेंट हो जाएगी। तो आपका आंसर आ गया गाइस, थ्री की three into nine, four into nine, यानी कि मुझे चाहिए मेडिसिन का ट्वेंटी सेवन परसेंट, और ट्वेंटी सेवन परसेंट की जो मुझे वैल्यू दी गई है वो मुझे ट्वेंटी सेवन हंड्रेड दी गई है, यानी कि हंड्रेड परसेंट की जो यहाँ से मुझे वैल्यू मिलेगी, यानी कि मेरी जो इनकम थी वो मुझे कितनी मिल जाएगी, टेन थाउजेंड, दैट्स इट। तो ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा सही हो जाएगा, first option is correct, ten thousand is the correct answer of this question. तो ऐसे आप ये सोच रहे होगे सर ये आसान क्वेश्चंस हैं, ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते, लेकिन गाइस बिलीव मी क्वेश्चंस इस तरीके के ही आते हैं, थोड़ा बहुत चेंज होता है, बहुत ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चंस भी नहीं आते, बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चंस भी नहीं आते, थोड़ा बहुत सोचना होता है क्वेश्चंस के लिए। अगर आपको लगता है कि मुश्किल क्वेश्चंस करके ही आप सब कुछ अचीव कर सकते हो तो ठीक है, मुश्किल क्वेश्चंस भी कर लेंगे, लेकिन मेंस में उनका लेवल थोड़ा अच्छा हो जाता है, प्री में इतना मुश्किल लेवल नहीं आता क्योंकि टाइम कम होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे, <clears throat> in a mixture of milk and water the proportion of milk by weight is sixty percent. If from the eighty gram mixture twenty gram of the mixture is taken out and six gram of pure water is added to the mixture, then find the ratio of milk and water in the new mixture. तो अब इसमें देखो छोटा सा एक कॉन्सेप्ट है कि भाई अगर हमारे पास, मैं ये कहता हूँ कि मेरा एक मिक्सचर है, मिल्क और वाटर का ये मिक्सचर है, अगर मिक्सचर के अंदर से आप मिक्सचर निकालते हो, अगर मिक्सचर के अंदर से मैं कुछ भी एक्सट्रैक्ट करता हूँ तो इसका रेशियो जो होता है, रेशियो पे कभी कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, रेशियो हमेशा जो रहता है वो रेशियो हमेशा अनचेंज्ड रहेगा, ठीक है। ये बात समझने की कोशिश करना, रेशियो पे रेशियो रिमेन्स सेम, यानी कि ऐसे केसेस में रेशो सेम रहता है, कुछ ज़्यादा नहीं सोचना होता। तो अगर मैं कहूँ कि भाई वेट अगर मिल्क और वाटर की यहाँ पे बात ये कर रहे हैं, तो ये कह रहे हैं कि मिल्क बाई वेट सिक्सटी परसेंट है तो वाटर फोर्टी परसेंट हो जाएगा, तो इनका तुम रेशो इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। इन दोनों का रेशो यहाँ पे जो बनेगा तुम्हारा थ्री इज टू टू, इनका दोनों का रेशो यहाँ पे कितना बन जाएगा थ्री इज टू टू, यानी कि मिल्क और वाटर का जो रेशो है यहाँ पे थ्री इज टू टू है। अगर इसमें से ट्वेंटी लीटर तुम निकाल भी दोगे तो रेशो पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब यहाँ एटी लीटर था ऑलरेडी, उसमें से ट्वेंटी निकल गया, तो यहाँ पे मेरे पास जो सिक्सटी लीटर रह जाएगा, जो यहाँ मेरे पास रह जाएगा वो सिक्सटी लीटर रह जाएगा। Getting my point? Now sixty litre को थ्री और टू में डिवाइड कर लो तो ये फाइव की वैल्यू सिक्सटी आ जाएगी। देखो इसको फाइव की वैल्यू को सिक्सटी ले लेते हैं, वन की वैल्यू यहाँ पर ट्वेल्व आ जाएगी, तो ट्वेल्व का मल्टीप्लाई करो थ्री में, ट्वेल्व का मल्टीप्लाई करो टू में, यानी कि थर्टी सिक्स लीटर हमारे पास मिल्क है और ट्वेंटी फोर लीटर वाटर है। इसमें कह रहे हैं कि सिक्स लीटर वाटर और ऐड कर दो, तो जो रेशो आएगा वही आपको बताना है। थर्टी सिक्स रेशो थर्टी यानी कि सिक्स रेशो फाइव हमारा आंसर आ जाएगा गाइस। तो ऑप्शन नंबर हमारा जो है सेकंड जो है हमारा option, this option is correct, second option हमारा करेक्ट हो जाएगा, सिक्स रेशो फाइव। ज़्यादा टास्क नहीं है गाइज, आप समझ लो बस बातों को थोड़ा थोड़ा, क्योंकि देखो रे जो मिक्सचर हमारा होता है, अगर मिक्सचर के अंदर से आप मिक्सचर एक्सट्रैक्ट करते हो तो उसके रेशो पे कभी भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। Ratio remains same any any in any circumstance until unless you are not adding something, ठीक है। अगर आप एक्सट्रैक्ट कर रहे हो मिक्सचर में से मिक्सचर तो उसका रेशो कभी इफेक्ट नहीं करेगा, लेकिन आप कुछ ऐड करते हो तब रेशो पे इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। चलो <clears throat> अगले क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन हमसे? Sphere is melted and moulded into solid cylinder. If radius of both solids is equal, then find the ratio of the total surface area of sphere to the total surface area of cylinder. तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन एक बात आप ध्यान दो, जब भी आप किसी को मेल्ट करते हो, मेल्टेड, तो जो वॉल्यूम होते हैं दोनों स्ट्रक्चर के, तो वॉल्यूम सेम रहते हैं। यानी कि अगर मैं इसकी बात करूं तो सबसे पहले तो आपको देखो दो तीन चीज़ें पता होनी चाहिए। जैसे स्फेयर है, अभी मैं नेक्स्ट पेज पे इनके बारे में पूरा आपको इनका पूरा लिख दूंगा मैं, स्फेयर, सिलेंडर, कोन, हेमिस्फेयर, चारों के बारे में लिख दूंगा, तो ये चारों फिगर अब क्लियर हो जाएंगे। अभी मैं बता दूंगा सारी डिटेल इनके बारे में, ठीक है। बस फिलहाल अभी मैं क्वेश्चन को सॉल्व करके आपको दिखाता हूँ, फिर उसके बाद में मैं सारी डिटेल आपको एक एक करके दिखाऊंगा, है ना। छोटी छोटी बातें हैं, जैसे स्फेयर की बात मैं करूँ, स्फेयर कुछ इस तरीके का फिगर होता है गाइस, ये हमारा स्फेयर होता है, कुछ ऐसे मान लो ये इस, इस तरीके का थ्री डी फिगर होता है, ठीक है, ये थ्री डी फिगर होता है, या इसको हम सेम कलर से बना लेते हैं, ये थ्री डी फिगर होता है इस तरीके का, ठीक है। इसकी रेडियस की बात की जाए तो ये इसकी रेडियस बनेगी इस तरीके से, ये रेडियस है, ठीक है। इसका जो वॉल्यूम है वो four by three pi r cube होता है, ठीक है। और अगर सिलेंडर की बात मैं करूं, अगर मैं सिलेंडर की बात करूं, आ, चलो सिलेंडर एक बना लेता हूं मैं यहाँ पे। सिलेंडर का जो टॉप है और जो बॉटम है वो सर्कुलर होते हैं गाइस, ठीक है। कैसे होते हैं? सर्कुलर, सर्कुलर होते हैं, टॉप और बॉटम दोनों सर्कुलर होते हैं। तो ये इसकी रेडियस बन जाएगी इस तरीके से, और ये ये इसकी रेडियस होती है, ये इसकी हाइट हो जाती है। इसका जो वॉल्यूम होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच। अब दोनों को अगर मेल्ट करोगे तो वॉल्यूम सेम रहता है, ठीक है। अब वॉल्यूम सेम रहता है और दूसरा कह रहा है कि दोनों जो फिगर हैं, दोनों फिगर्स की रेडियस भी सेम है। अगर रेडियस भी सेम है, वॉल्यूम सेम है, समझना ध्यान से बात को, तो मैं हाइट पे कुछ निकाल सकता हूँ। तो मुझे हाइट का रेडियस के टर्म में मुझे हाइट को निकालना पड़ेगा, क्योंकि टोटल सरफेस एरिया की बात इन्होंने की है, तो टोटल सरफेस एरिया जो स्फीयर का होता है, स्फीयर का टोटल सरफेस एरिया जो होता है वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर, और इसका सिलेंडर का जो टोटल सरफेस एरिया होता है वो होता है two pi r bracket h plus r, ठीक है। इनको अभी मैं फॉर्मूले को एक बार दिखा दूंगा तुमको, अभी विजुलाइज करवा दूंगा सारी चीज़ें। तो पहले क्या करोगे, वॉल्यूम को इक्वल इक्वल रखते हैं। तो वॉल्यूम इक्वल करोगे तो स्फीयर का वॉल्यूम आएगा four by three pi r cube और सिलेंडर का आएगा pi r square into h. तो पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा, एच की वैल्यू आ, आ जाएगी फोर बाई थ्री आर। ये मुझे यूज़ करनी है भाई, ये वैल्यू मुझे यूज़ करनी है यहाँ पे, क्योंकि मुझे इन दोनों का रेशो चाहिए टोटल सरफेस एरिया का। तो यहाँ मैं लगा देता हूँ, यहाँ two pi r bracket h क्या है four by three r plus r, यानी कि ये बनेगा four plus three seven, two pi r into seven r by three, यानी कि फाइनली मुझे मिलेगा fourteen by three pi r square. अब इन दोनों को कंपेयर कर लेते हैं। तो जो स्फीयर का total surface area four pi r square है और जो सिलेंडर का है four by three pi r square है, ठीक है। तो जब इसको तुम कैंसिल आउट करोगे तो ये pi r square cancel out हो जाएगा, थ्री का मल्टीप्लाई इधर से हो जाएगा, यानी कि ट्वेल्व रेशो फोर्टीन हमारा बनेगा। इनका मुझे रेशो चाहिए था, यानी कि सिक्स रेशियो सेवन, यानी कि इस केस में जो हमारा आंसर बनेगा वो बनेगा सेकंड ऑप्शन सिक्स इस टू सेवन। अब ये क्वेश्चन सारे के सारे ना इस चीज़ पे डिपेंड करते हैं कि आपको फॉर्मूलेज वगैरह का आइडिया है या नहीं है, क्योंकि जितना आपको फॉर्मूलेज वगैरह का आइडिया होगा उतना ईजीली आप इसको सॉल्व कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपके लिए कुछ चीज़ें यहाँ पे बता देता हूँ आपको, देखो ज़रा ध्यान से। सबसे पहले मैं बात करता हूँ <clears throat> सिलेंडर के बारे में, तो मैं सिलेंडर की डिटेल यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। सिलेंडर का फिगर कुछ इस तरीके से बनता है, कुछ ऐसा होता है, सर्कुलर टॉप और सर्कुलर बॉटम होता है इसका, ठीक है। और इसकी रेडियस होती है इस तरीके से, ये इसकी हाइट है, ये इसकी रेडियस है, और ये इसका सेंटर होता है एक तरीके से देखा जाए तो, ठीक है। यहाँ पे भी ये रेडियस सेम रहती है। तो इसका जो वॉल्यूम होता है ये होता है पाई आर स्क्वायर एच। एक होता है कर्व्ड सरफेस एरिया और एक होता है टोटल सरफेस एरिया। इन दोनों में क्या फ़र्क है? जैसे कर्व्ड सरफेस एरिया की बात करूँ तो कर्व्ड सरफेस एरिया होता है चारों तरफ का एरिया, यानी कि उसमें टॉप और बॉटम ये दोनों इंक्लूड नहीं होते। तो ये होता है हमारा इसका टू पाई आर एच। और ये टोटल सरफेस एरिया क्या होता है? कर्व्ड सरफेस एरिया तो इसके अंदर आएगा ही, और टॉप और बॉटम का एरिया यानी कि pi r square plus pi r square यानी कि टू पाई आर स्क्वायर भी आएगा। तो two pi r bracket h plus r, तो ये बनता है। सिलेंडर के अलावा इसमें सेकंड जो फिगर हमें देखना है वो हमको देखना है कोन, ठीक है। कोन कुछ इस तरीके का बनेगा गाइस, बर्थडे कैप टाइप का जो होता है, तो ये कुछ इस तरीके से बनता है। कॉनिकल सरफेस, जैसे जैसे टेंट हाउस जो बनते हैं या फिर सर्कस का जो टेंट लगता है वो ये कॉनिकल फिगर होते हैं। और इसकी ये हाइट होती है, ये इसका सेंटर है, ये इसकी रेडियस है, और ये जो है ये इसको बोलते हैं स्लैंट हाइट। यानी कि स्लैंट हाइट का मतलब क्या होता है कि तिर्यक ऊंचाई, एक तरीके से तिरछी ऊंचाई जो होती है, ठीक है। तो इसका जो वॉल्यूम बनता है हमारा ये one by three pi r square h होता है, और इसका कर्व्ड सरफेस एरिया जो होता है वो हमारा होता है पाई आर एल, और इसका टोटल सरफेस एरिया हमारा बनेगा pi r l plus pi r square, यानी कि pi r bracket l plus r. आप ये भी चीज़ नोटिस कर सकते हो, ये एक राइट एंगल ट्राइंगल की तरह बिहेवियर करेगा। तो एल स्क्वायर जो होती है उसकी वैल्यू होती है r square plus h square, यानी कि पाइथागोरस थ्योरम भी यहाँ तुम लगा सकते हो। इसकी वैल्यू जो बनती है वो क्या बनती है, एल स्क्वायर is equal to क्या होता है, r square plus h square होता है। <clears throat> इसके अलावा स्फेयर की बात अगर हम करें तो स्फेयर भी एक थ्री डी फिगर होता है, इस तरीके का फिगर होता है गाइस, ठीक है, इस तरीके से थ्री डी फिगर इसको बना लेता हूँ मैं, ठीक है। और अगर इसकी रेडियस की बात की जाए तो इसकी रेडियस ये है, ये भी इसकी रेडियस ही बनेगी, इसका सेंटर एक तरीके से। इसका जो वॉल्यूम होता है वो होता है four by three pi r cube. जो स्फेयर का वॉल्यूम होता है वो होता है four by three pi r cube होता है। दूसरी चीज़ जो तुमको समझनी है यहाँ पे कि इसका कर्व्ड सरफेस एरिया नहीं होता है, इसका टोटल सरफेस एरिया ही हम काउंट करते हैं, क्योंकि कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, चारों तरफ का एरिया। अब इसमें तो कुछ और है ही नहीं, इसमें तो चारों तरफ का एरिया ही है, एक बॉल है एक तरीके से। तो अगर ये बॉल है एक तरीके से तो मैं क्या कहूँगा, ये कर्व जो टोटल सरफेस एरिया इसका कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. इसी में हेमिस्फेयर भी देख लो थोड़ा सा, क्योंकि स्फेयर का आधा होता है। हेमिस्फेयर की बात मैं कर लेता हूँ। हेमिस्फेयर क्या होता है, इसका आधा होता है एक तरीके से, तो इसका आधा हम बना लेते हैं, कुछ इस तरीके का फिगर बनेगा गाइस, ये इस तरीके का बनता है, ये इस तरीके का ले लेते हैं, ऐसा फिगर बनता है, या बाउल टाइप का जो फिगर बनता है हेमिस्फेयर इसको बोलते हैं, आधा होता है ये क्या कहते हैं स्फेयर से। तो <clears throat> अगर इसकी रेडियस की बात मैं करूं तो ये इसकी रेडियस बनती है, ये रेडियस है, ये भी इसकी रेडियस का ही काम करती है। जो इसका वॉल्यूम होता है वो जस्ट हाफ हो जाता है, two by three pi r cube, जो वॉल्यूम होता है इसका हाफ हो जाता है स्फेयर का। और दूसरी चीज़ यहाँ पे तुम्हें ये समझनी है कि जो इसका कर्व्ड सरफेस एरिया होता है वो होता है वो होता है टू पाई आर स्क्वायर, और इसका टोटल सरफेस एरिया जो होता है वो होता है टू पाई आर स्क्वायर. और देखो ये ये वाला जो ऊपर वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट भी तो ऐड हो जाएगा सारा का सारा, इसलिए प्लस पाई आर स्क्वायर और होता है, यानी कि थ्री पाई आर स्क्वायर. तो उम्मीद मैं ये कर रहा हूँ कि ये सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो जाएंगी इसी पेज से। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, यही सारे फॉर्मूले होते हैं, इनको ही हमें यूज़ करना होता है बार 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 हर बार, ठीक है। चलो बढ़ते हैं फिर, हाँ आगे एक बार इन सब चीज़ों को देख लोगे तो सारी चीज़ें याद रह जाएंगी, ठीक है। Three partners P, Q and R invested their amounts in the ratio two is to five is to seven. At the end of six months, P added some more amount such that his investment become equals to half of sum of Q and R in R's initial investment. Uh, if at the end of the year uh, Q's uh, share in the profit is 425 rupees, then find total profit. तो देखो अगर मैं इसकी बात करूं इन्वेस्टमेंट की, तो पी क्यू आर का इन्वेस्टमेंट चल रहा है इसमें। चलो पी क्यू आर का इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं, पी क्यू एंड आर।
पी, क्यू और आर का इन्वेस्टमेंट इसमें चल रहा है। टू, फाइव और सेवन के रेशियो में इन्वेस्टमेंट इनका चल रहा है। टू, फाइव एंड सेवन के रेशियो में इनका इन्वेस्टमेंट है। पी, क्यू, आर का इन्वेस्टमेंट टू, फाइव और सेवन के रेशियो में हो रहा है। At the end of six months P added some more amount. देखो पी छः महीने तक इन्वेस्टमेंट करेगा तो पी का इन्वेस्टमेंट छः महीने तक बारह रुपये हो जाएगा। क्यू और आर इनका कोई इन्वेस्टमेंट में इन्होंने फेरबदल नहीं किया, तो ये बारह बारह महीने अपना पूरा इन्वेस्टमेंट करेंगे। प्रॉफिट जो हम कैलकुलेट करते हैं वो होता है इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम। जितना आप इन्वेस्टमेंट करते हो और जितने टाइम के लिए आप इन्वेस्टमेंट करते हो, आप उनको दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो आपको प्रॉफिट मिलता है। अब आगे की कहानी ये कह रहा है कि भाई ये जो है पी जो है, पी अपना अमाउंट इतना करेगा कि आर, क्यू और आर के कंबाइंड, जो क्यू और आर का कंबाइंड जो है इन्वेस्टमेंट जो है उसका हाफ हो जाए। तो क्यू और आर का अगर इन्वेस्टमेंट आप रेशियो में चेक करोगे तो फाइव प्लस सेवन आ रहा है, यानी कि ट्वेल्व, और इसका हाफ अगर करोगे तो पी का जो इन्वेस्टमेंट अब होना चाहिए वो इन्वेस्टमेंट कितना होना चाहिए, छः रुपये होना चाहिए एक तरीके से देखा जाए तो। पी ऑलरेडी छः महीने इन्वेस्टमेंट कर चुका है, छः महीने और कर देगा तो इतना इसका इन्वेस्टमेंट हो जाएगा थर्टी सिक्स। तो इसका टोटल बनेगा फोर्टी एट रेशियो, क्यू का बनेगा सिक्सटी और आर का बनेगा एटी फोर। ये ट्वेल्व से कैंसिल आउट हो ही जाएंगे, ट्वेल्व से फोर टाइम, ट्वेल्व से फाइव टाइम और ये ट्वेल्व से सेवन टाइम कैलकुलेट कर सकते हो आप इसको ईजीली। अब ये क्या कह रहा है देखो, अब ये ये कह रहा है कि जो क्यू का शेयर है वो फोर ट्वेंटी फाइव है, यानी कि क्यू का शेयर कितना फाइव, तो जो फाइव की वैल्यू हमारी आ रही है, तो जो फाइव की वैल्यू है वो फोर ट्वेंटी फाइव आ रही है, तो वन की वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट कर लेते हैं, ये एटी फाइव आ जाएगी। तो पूरा पूरा प्रॉफिट कितना हो जाएगा ये देख लेते हैं, नाइन प्लस ट्वेल्व सिक्सटीन हो जाएगा, तो एटी फाइव इंटू सिक्सटीन कर लेते हैं, सोलह पाँच अस्सी यानी कि वन थ्री सिक्स जीरो। तो हमारा जो इसमें आंसर बनने वाला है वो बनेगा ऑप्शन नंबर टू, वन थ्री सिक्स जीरो। तो एक बार आप इसको ज़रूर देखना क्या क्या हम लोगों ने इसमें किया है। वैसे तो ज़्यादा मुश्किल ये क्वेश्चन है नहीं, है ना, इजी क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा थोड़ा चीज़ें जैसे लैंग्वेज पे डिपेंड करती हैं। तो अब मैं आपको क्या समझा रहा हूँ, एग्जाम का जो लेवल रहता है बिल्कुल एग्जाम लेवल के क्वेश्चन है, एटलीस्ट ये, ये सारे के सारे क्वेश्चंस मैंने कहीं ना कहीं किसी एग्जाम से उठाए आपके से, तो आप देख सकते हो कि और रिसेंट टाइम में जो एग्जाम्स हुए हैं आपके, तो एग्जाम्स के लेवल पे ही है सारी चीज़ें। आप देखो कि कैसे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। A shopkeeper marks up price of LED 60% above its cost price and gives three successive discounts of 12.5%, D percent and 25%. If shopkeeper made a loss of 16% on LED, then find the second discount allowed by the uh, shop. अब तुम एक बात बताओ जरा मुझे, जो हमारा सीपी होता है, सीपी पे कुछ मैं मार्कअप लगा दूं तो मुझे मार्क प्राइस मिलता है, और मार्क प्राइस पे इसमें इसने तीन डिस्काउंट लगाए तो मुझे मुझे मेरा सेलिंग प्राइस मिलेगा। अब ये वही कॉन्सेप्ट है, सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का कॉन्सेप्ट है। बेसिकली हो क्या रहा है कि देखो मैं तुम्हें एक क्लियर कट पिक्चर देने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे ये वैल्यू सिक्सटी परसेंट अप हो रही है। सिक्सटी परसेंट अप होने के बाद में एक डिस्काउंट दे रहा है ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का, एक डिस्काउंट ये दे रहा है डी परसेंट का, और एक डिस्काउंट दे रहा है ट्वेंटी फाइव परसेंट का, और फिर यहाँ फाइनली आपको लॉस है वो भी सिक्सटीन परसेंट का। लॉस और प्रॉफिट किस पे कैलकुलेट करते हैं? सीपी और एसपी के ऊपर। फाइनली हम सीपी और एसपी के ऊपर लॉस और प्रॉफिट जो है हम अपना कैलकुलेट करते हैं। तो अगर आपको सक्सेसिव परसेंटेज चेंज आता है लगाना सही तरीके से तो आपको ये क्वेश्चन बहुत आसान लगेगा, अदरवाइज इस क्वेश्चन को करने में आपको टाइम लगेगा। तो मैं दो तरीके से एक्सप्लेन करूंगा, बाकी मैं आपको पहला तरीका वो बताता हूं जो मैं एग्जाम में इसको अप्लाई करता। तो मैं क्या अप्लाई करता, देखो जो हमारा सीपी है, सीपी को मैंने हंड्रेड अज्यूम किया, हंड्रेड पे मैं सिक्सटी परसेंट, क्योंकि ये सारे के सारे ना परसेंटेज चेंजेस हैं, ऐसे सोचो इसको, ये सारे के सारे परसेंटेज चेंजेस हैं, ठीक है। अब सौ रुपये की कोई चीज़ है, अब फाइनल मुझे एसपी तक जाना है तो मेरे को लॉस है सिक्सटीन परसेंट, तो सिक्सटीन लॉस है, यानी कि ये जो फाइनल वैल्यू मुझे मिलेगी एट्टी फोर रुपीज़ मिलेगी। पहले तो ये बात क्लियर होनी चाहिए कि सौ रुपये अगर मेरे हाथ में आज हैं और सोलह रुपये का मुझे लॉस हो रहा है, सोलह परसेंट का लॉस हो रहा है, तो वो एट्टी फोर रुपीज़ सेलिंग प्राइस पे जाएगा। उसके बाद में बढ़ते हैं आगे, पहले सिक्सटी परसेंट अप कर दो वैल्यू, यानी कि हंड्रेड का सिक्सटी परसेंट तो सिक्सटी ही होता है, यानी कि वन सिक्सटी रुपीज़ हो जाएगा। इसके बाद में थोड़ा और समझते हैं। अगर मैं देखो जितने भी परसेंटेज चेंजेस हैं, ये तीनों परसेंटेज चेंजेस की बात मैं कर रहा हूँ, जितने भी परसेंटेज चेंजेस होते हैं इनका सीक्वेंस मायने नहीं रखता है, यानी कि सीक्वेंस को तुम अदल बदल सकते हो, सीक्वेंस को तुम इधर उधर कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता सक्सेसिव परसेंटेज चेंज में। तो सबसे पहले देखो मैं क्या करूंगा, मैं 25% कम करूंगा ना, यानी कि वन फोर्थ यानी कि फोर्टी रुपीज़ कम हो जाएगी, ये वन ट्वेंटी रुपीज़ की रह जाएगी वैल्यू। अब मैं साढ़े बारह परसेंट कम कर दूंगा, वन बाई एट, यानी कि इसमें से पंद्रह रुपये और कम हो जाएंगे, ये एक सौ पाँच रुपये रह जाएंगे। एक सौ पाँच से वैल्यू एटी वन पे जा रही है, यानी कितने रुपये का डिस्काउंट हो गया, इक्कीस रुपये का। ये जो इक्कीस रुपये का डिस्काउंट है यही डी परसेंट तुमको बताना है। तो ये ट्वेंटी वन का जो डिस्काउंट आप दे रहे हो वन हंड्रेड फाइव पे, यही आपको कैलकुलेट करना है, ये वन बाई फाइव आ जाएगा, यानी कि ट्वेंटी परसेंट।
तो ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड सही हो जाएगा। तो आप देख रहे हो कितनी ईजीली इन क्वेश्चंस को हम डील कर सकते हैं। और ये क्वेश्चन कुछ भी नहीं है इसके अंदर, सिर्फ और सिर्फ परसेंटेज चेंजेस इसके अंदर, डिफरेंट डिफरेंट परसेंटेज चेंजेस मुझे इसके अंदर दिए गए। अगर आपको थोड़ा डाउट आ रहा है तो मैं थोड़ा सा और एक दो चीज़ें बता देता हूँ कि भाई अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट की बात होती है तो वन बाई फोर करना है मुझे, और ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट की अगर बात हो रही है तो वन बाई एट करना है मुझे। तो मैंने वन बाई फोर किया वन सिक्सटी का तो फोर्टी रुपीज़ लेस हो गए, वन बाई एट किया वन ट्वेंटी का तो पंद्रह रुपये लेस हो गए। फिर यहाँ एक सौ पाँच से एट्टी फोर तक मुझे जाना है। तो ये सारा कुछ चेंज रहता है इसके अंदर, और इसके अलावा कुछ भी नहीं था इस क्वेश्चन में, ठीक है। अगर आप चाहो तो इसको, अगर आप चाहो तो इसको एक और तरीके से कर सकते हो, लेकिन उसमें आपको टाइम ही लगेगा। मैं बता देता हूँ। देखो यहाँ पे असली मुद्दा है परसेंटेज चेंजेस का। पहला जो परसेंटेज चेंज मुझे मिल रहा है वो मुझे मिल रहा है सिक्सटी परसेंट, यानी कि सिक्सटी परसेंट जो है वैल्यू बढ़नी है, ठीक है, समझना बात को ध्यान से। अगला ट्वेंटी फाइव परसेंट वाला है, ट्वेंटी फाइव परसेंट कम होगी वैल्यू, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट भी कम होगी value, again D percent value को कम होना है, और फाइनली जो प्रोडक्ट मिलेगा एंड प्रोडक्ट वो सिक्सटीन परसेंट कम रहेगा। ऐसे करके चार चेंजेस मुझे दिखाई दे रहे हैं। तो देखो ज़रा, सिक्सटी परसेंट होता है हमारा थ्री बाई फाइव, यानी कि पाँच रुपये की कोई चीज़ है तो उस पर तीन रुपये बढ़ा के ही मिलेगा तो मैं आठ रुपये मिल जाएगा। पच्चीस परसेंट की बात अगर मैं करूँ, पच्चीस परसेंट वन बाई फोर होता है, यानी कि चार रुपये लेकर चले तो एक रुपये का डिस्काउंट यानी कि तीन रुपये ले जाएगा। ये वन बाई एट होता है तो आठ रुपये लेके चले एक रुपये का डिस्काउंट यानी कि सात रुपये ले जाएगा। अब इसके बाद में जो डी परसेंट का डिस्काउंट, क्योंकि सारे के सारे ना ये परसेंटेज चेंजेस हैं। अब इसके बाद में कह रहा है कि डी परसेंट का डिस्काउंट है भाई, डी परसेंट का डिस्काउंट मैं कैसे कैलकुलेट करूँ, तो मैं ए टू बी लेके जाऊँगा वैल्यू को, यानी कि यहाँ पे मैं ए वैल्यू ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं बी वैल्यू ले लेता हूँ, और फाइनल जो प्रोडक्ट मुझे मिलेगा उस पर सिक्सटीन परसेंट लॉस है। सिक्सटीन परसेंट होता है फोर बाई ट्वेंटी फाइव, यानी कि पच्चीस रुपये लेके चले और चार रुपये का लॉस हो गया, यानी कि कितने रुपये रह जाएंगे, इक्कीस रुपये आपके पास रह जाएंगे। <coughs> एट कैंसिल हो जाएगा। अब देखो कैसे कैलकुलेट इसको तुम कर सकते हो ईजीली, इसको कैलकुलेट करना आना चाहिए भाई आप लोगों को, है ना, इसको कैलकुलेट करना आना चाहिए। यानी कि ये क्या हो जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी ए, ट्वेंटी ए की वैल्यू ट्वेंटी फाइव आ रही है, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी ट्वेंटी फाइव बाई ट्वेंटी, यानी कि फाइव बाई फोर। और इधर आएगा seven into three twenty one B is equal to twenty one आ रहा है, तो बी की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए वन है, यानी कि बी की वैल्यू तो हमारी वन है और ए की वैल्यू हमारी फाइव बाई फोर है। तो फाइव बाई फोर से वैल्यू वन जा रही है, तो यहाँ पे आपको जो है परसेंटेज चेंज कैलकुलेट करना है, एक्चुअली बताना है। तो फोर से वन की तरफ जा रहे हो, यानी कि फाइव से फोर का रेशियो हो रहा है, तो एक का डिस्काउंट है पाँच पर, यानी कि ट्वेंटी परसेंट।
तो आप इस तरीके से भी जा सकते हो अगर आपको ये सॉल्व करना है, लेकिन मैं इसको सजेस्ट नहीं करूँगा। मैं सजेशन यही करूँगा कि आप इस तरीके से जाओ, ये ज़्यादा अच्छा तरीका है सॉल्व करने का ऐसे क्वेश्चंस को, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये सेशन समझ में आया होगा। छोटे सेशन रखने का एक ही रीज़न होता है कि आप लोग इसको आसानी से देख लो, समझ लो। बहुत लंबा सेशन मैं, मैं थर्टी मिनट का सेशन या ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी मिनट का सेशन रखूँगा, और कोशिश मैं करूँगा कि थर्टी फोर्टी मिनट के सेशन रेगुलर बेसिस पे मैं आपके लिए लाता रहूँ और अच्छे क्वेश्चंस, अच्छे कॉन्सेप्ट्स आपके साथ डिस्कस करता रहूँ। और जो आपने बोला है कि धीमे धीमे वो कॉन्सेप्ट डिस्कशन वाली बात, तो अगर आपको लगता है कि सर कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करने चाहिए, जैसे मैं अभी टाइम स्पीड डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट डिस्कस जरूर करूँगा एक आध दिन में, पंद्रह बीस मिनट का वीडियो बना दूंगा, सेपरेट उस पर दो चार क्वेश्चन कर लेंगे, वो कॉन्सेप्ट तुम्हारा क्लियर हो जाएगा सारा का सारा। तो ऐसे क्वेश्चंस का सेट्स मैं लाता रहूँगा। और अगर आपको लगता है आपको सेशन अच्छे लग रहे हैं तो like this session, share this session as much as you can, और इससे एक मोटिवेशन मिलता है गाइस, बस यही है कहना मेरा। Thank you.